Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे लाइट यानी कि प्रकाश के टॉप इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पे कवर करेंगे। यहाँ पे हमने क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं, 40 प्लस क्वेश्चन है, 40 से ज़्यादा क्वेश्चंस है। और गाइस देखिए, कल के वीडियो में हमने इस टॉपिक की जो थ्योरी है उसको अच्छे से डायग्राम की हेल्प से अच्छे से पढ़ लिया था। तो अब बारी है क्वेश्चंस लगाने की। गाइस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चंस को कवर किया है वो क्वेश्चंस है जो किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए। तो चलो गाइस, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। आप देख सकते हो आपके सामने आ चुका है पहला क्वेश्चन, और हमारा क्वेश्चन है कि एक हीरे को काटने पर हीरा जो होता है वो क्यों झिलमिल करते हुए जगमगाता है, इसका कारण बताना है। फिर से आप देख सकते हो क्वेश्चन है कि एक हीरे को काटने पर हीरा क्यों झिलमिल करते हुए जगमगाता है, इसका कारण बताना है। और यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। पहला ऑप्शन है इसकी आणविक संरचना के कारण, या फिर प्रकाश शोषण के कारण, या फिर पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, या फिर कुछ अन्य निहित गुण के कारण। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? आप देख सकते हो ये क्वेश्चन पूछा गया है यूपीपीएससी 2013 में। गाइस हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, यानी कि जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है उसके कारण। और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है ये मैंने कल काफ़ी अच्छे से आपको समझाया था, ठीक है। तो देखो कल का अगर आपने लाइट वाला वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने थ्योरी पोर्शन को डायग्राम की हेल्प से अच्छे से समझाया था, तो ये चीज़ें आपकी क्लियर होंगी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि विभिन्न रंगों से मिलकर बनने वाला जो इंद्रधनुष है इसका हमें बताना है कितने रंगों को प्रदर्शित करता है। तो ये भी मैंने कल अच्छे से समझाया था रेनबो वाला। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, और आप देख सकते हो भाई ये क्वेश्चन है RRB लोको पायलट 2003 में पूछा गया क्वेश्चन है। और यहाँ पे देखो इस क्वेश्चन के लिए ऑप्शंस है 7 रंग, 5 रंग, 11 रंग या फिर 18 रंग। तो यहाँ पे मैंने बताया था जो रेनबो की बात करें तो कितने रंगों को प्रदर्शित करता है इंद्रधनुष, 7 रंगों को। आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्रकाश की तेजी या फिर हम कहें प्रकाश का वेग यानी कि स्पीड ऑफ लाइट है, ये सबसे ज्यादा किसमें होती है ये बताना है। इसके लिए ऑप्शंस है निर्वात, पानी, हीरा या फिर हाइड्रोजन। अब निर्वात की बात करें तो गाइस निर्वात को इंग्लिश में बोलते हैं वैक्यूम, पानी को वाटर, हीरा जो है इसको डायमंड और हाइड्रोजन को हाइड्रोजन ही बोलेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? तो जो प्रकाश है इसकी जो स्पीड सबसे ज्यादा होगी वो होगी वैक्यूम में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है निर्वात।
नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि प्रकाश के छोटे छोटे जो कण होते हैं इससे मिलकर बना है जिसे क्या कहते हैं। तो भाई प्रकाश के छोटे छोटे कण से मिलकर क्या बना है ये बताना है। ऑप्शन ए परमाणु, option B neutron, option C positron या फिर ऑप्शन डी फोटोन। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा फोटोन। और गाइस फोटोन की बात करें तो ये लाइट की यूनिट है। अगर आपसे पूछा जाए कि लाइट की मात्रक यानी कि यूनिट क्या है तो हमें आंसर करना होगा फोटोन। आप देख सकते हो इस क्वेश्चन को पूछा गया है SSC 2013 में पूछा गया है। और यहाँ पे नीचे मैंने लिख भी दिया कि फोटोन है ये किसकी यूनिट है गाइस, लाइट की यूनिट है, है ना। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्रकाश की है ये किस प्रकार की तरंग है, यानी कि किस प्रकार की वेव है प्रकाश, ये बताना है। ऑप्शन ए अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य को इंग्लिश में बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल। ऑप्शन बी अनुप्रस्थ, अनुप्रस्थ को इंग्लिश में कहते हैं ट्रांसवर्स, या फिर ऑप्शन सी मतलब कि दोनों, बोथ, या फिर इनमें से कोई नहीं, यानी कि नन ऑफ these. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा अनुप्रस्थ, करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुप्रस्थ, जिसको इंग्लिश में मैंने बताया ट्रांसवर्स बोलते हैं। तो जो प्रकाश है वो किस तरह की वेव है, ट्रांसवर्स वेव। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है प्रकाश विकिरण की प्रकृति किसमें होती है, ये यहाँ पे बताना है। ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? ऑप्शन ए तरंग के समान, या फिर कण के समान, या फिर दोनों के समान, या फिर नन ऑफ these, किसी के समान नहीं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, दोनों के समान, यानी कि तरंग और कण दोनों के समान क्या होगी, प्रकाश विकिरण की प्रकृति होगी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि जो प्रकाश है इसकी स्पीड बतानी है कितनी होती है। और आप देख सकते हो इस क्वेश्चन को SSC में पूछा गया है, SSC 2003 में और जेपीसीएस 2003 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इंपॉर्टेंट है अपने आप में। अब यहाँ पे बताना प्रकाश की गति पूछी है, और प्रकाश की गति की बात करें तो ये होती है 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड, ये आपको याद रखना है। तो क्या आंसर होगा, ऑप्शन डी है ये यहाँ पे गाइस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे जो क्वेश्चन करे गए प्रीवियस ईयर में कहीं ना कहीं पूछे गए क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि किस गुणधर्म के कारण पानी से भरे बर्तन में डुबोई गई छड़ होती है वो मुड़ी हुई प्रतीत होती है। मैंने बहुत अच्छे से कल ये जब ये टॉपिक पढ़ाया था, चैप्टर पढ़ाया था लाइट वाला, उसमें डायग्राम की हेल्प से गाइस बहुत ही अच्छे से मैंने इन चीज़ों को समझाया था। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? उम्मीद है इस क्वेश्चन का गलत आंसर कोई भी नहीं करेगा। अगर कल का वीडियो देखा है तो डेफिनेटली आप करेक्ट आंसर दोगे। ऑप्शन ए परावर्तन, परावर्तन को इंग्लिश में बोलते हैं रिफ्लेक्शन, ऑप्शन बी विवर्तन, फिर ऑप्शन सी दे रखा है अपवर्तन, ऑप्शन डी दे रखा है प्रकीर्णन। प्रकीर्णन यानी कि स्कैटरिंग, अपवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर? तो गाइस यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, करेक्ट आंसर हो जाएगा रिफ्रैक्शन। आपको याद हो तो मैंने इसमें दो डायग्राम से समझाया था। एक डायग्राम ऐसा लिया था जिसमें मतलब कि बताया था जैसे ये पानी भरा हुआ है और यहाँ पे एक सिक्का पड़ा हुआ है, है ना, सिक्का पड़ा हुआ है। अब जब यहाँ से हम देख रहे हैं इस सिक्के को, इसकी एक्चुअल पोजीशन तो यहाँ है, लेकिन ये हमें पानी में कुछ उभरा हुआ दिखाई देगा, ऊपर दिखाई देगा। और इसी तरह से एक एग्जाम्पल मैंने बताया था कि जैसे ये पानी है और यहाँ पे मैंने बताया था कि जैसे ये क्या है, ये है मछलियाँ हैं और मछली की एक्चुअल पोजीशन यहाँ है, लेकिन जो मछली है वो पानी में कुछ उभरी यहाँ पे दिखाई देगी। तो जो हमें निशाना लगाना होता है मछली पे, वो यहाँ पे अब हमें दिखाई तो ऊपर दे रही है, लेकिन यहाँ ऊपर निशाना नहीं लगाना, जहाँ दिखाई दे रही है उससे कुछ नीचे दिखाना लगाना होता है। तो इसी तरह से जो भी मतलब कि पानी भरी हुई जो बर्तन होता है उसमें जो एक सीधी छड़ को डुबो देते हैं तो वो हमें कैसी लगती है, मुड़ी हुई प्रतीत होती है। ये सारे एग्जाम्पल दिए थे मैंने कल। तो आंसर हो जाएगा अपवर्तन यानी कि रिफ्रैक्शन हो जाएगा। यहाँ पे तारों का टिमटिमाना वो भी इसी के कारण होता है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है। तो अब हमें बताना है कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होता है। तो देखो इसी को भी मैंने डायग्राम की हेल्प से काफी अच्छे से समझाया था, तो आंसर इसका इजीली आप कर सकते हो। ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं चार ऑप्शंस, वायु से जल में, या फिर जल से कांच में, या फिर वायु से कांच में, या फिर हीरे से कांच में। तो आंसर हो जाएगा हीरे से कांच में, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखो इसमें सारी चीजें मैंने बताई थी कि जो डेंसर मीडियम है उससे और जो लाइट है वो डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाती है, और जो इंसिडेंट एंगल जो होता है वो क्या होगा, जैसे जैसे वो बढ़ेगा उधर से उसी तरह से जो क्रिटिकल एंगल है वो मतलब कि ऐसे कम होता जाएगा। और ये सारे चीज़ें मैंने यहाँ पे नहीं, वो मतलब कि इधर से नीचे से देखो इस तरह से डायग्राम की हेल्प से समझाया था। यहाँ पे क्या है, ये है इंसिडेंट एंगल है, और फिर यहाँ पे अब देखो यहाँ पे जो है क्रिटिकल एंगल है। अब जैसे जैसे हम इस एंगल को बढ़ाएंगे ना, ये भी इस तरह से यहाँ पे होता जाएगा और यहाँ पे ये एंगल भी बढ़ता जाएगा इस तरह से करके। चलो नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो इसकी जो क्या समान होगी, क्या होगा, क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये बताना है। तो जब प्रकाश किरणें होती हैं वो एक माध्यम से और दूसरे माध्यम में जाती हैं तो जो आवृत्ति होती है ना, आवृत्ति को इंग्लिश में बोलते हैं फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी सेम रहती है इनकी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण बताना है क्या है। ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड, या फिर धूलकण, या फिर जलवायु, या फिर हीलियम। करेक्ट आंसर हो जाएगा धूलकण, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी।
नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि खतरे के संकेत के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग किया जाता है, कारण बताना है इसका क्यों किया जाता है। कल मैंने अच्छे से समझाया था, इसका कारण बताया था। तो देखो लाल जो रंग होता है, लाल कलर, लाल मतलब कि क्यों किया जाता है भाई, खतरे के संकेत के लिए लाल प्रकाश का ही उपयोग क्यों करते हैं? तो ये इसलिए करते हैं क्योंकि इसकी जो प्रकीर्णन होती है ना, प्रकीर्णन यानी कि स्कैटरिंग, ये क्या होती है, सबसे कम होती है, सबसे कम होती है इसकी प्रकीर्णन यानी कि स्कैटरिंग। और इस कारण ये क्या होता है कि जो लाल रंग होता है वो दूर से ही दिख जाता है और इसीलिए इसका प्रयोग किया जाता है खतरे के संकेत के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? तो हमें बताना है, जैसा कि मैंने बताया इंद्रधनुष है, इसमें 7 रंग होते हैं, तो इनमें से हमें बताना है कि कौन सा रंग है जिसका विक्षेपण सबसे अधिक होता है। और ये क्वेश्चन आप देख सकते हो RRB ASM GG यानी कि गुड्स गार्ड्स, इसमें पूछा गया 2004 में। ऑप्शंस दे रखे हैं बैंगनी, लाल, नीला या फिर पीला। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा जो बैंगनी कलर है इसका विक्षेपण सबसे अधिक होता है इंद्रधनुष में। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्रकाश का रंग निर्धारित होता है किस पे? ऑप्शन ए आयाम, आयाम को हम इंग्लिश में बोलेंगे डायमेंशन। ऑप्शन बी यहाँ पे दे रखा है तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य को हम बोलते हैं वेवलेंथ, फिर तीव्रता या फिर वेग यानी कि स्पीड। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा वेवलेंथ। करेक्ट आंसर है कि प्रकाश का रंग है निर्धारित करते हैं वेवलेंथ से। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। आप देख सकते हो इस क्वेश्चन को कब पूछा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि हम पृथ्वी के पृष्ठ पर सूर्य का प्रकाश प्राप्त करते हैं, ये जो प्रकाश है ये किस प्रकार के किरण पुंज है ये बताना है। ऑप्शंस दे रखे हैं यहाँ पे, 4 ऑप्शंस आपके सामने हैं, अपसारी, बेतरतीब, समांतर या फिर अभिसारी। तो आंसर हो जाएगा पैरेलल यानी कि समांतर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि श्वेत प्रकाश जो होता है, व्हाइट लाइट जो होती है, ये कितने रंगों के मेल से बना होता है? तो देखो यहाँ पे मैंने कल एक प्रिज्म वाला बताया था ना, ऐसे डायग्राम से मैंने इस डायग्राम की हेल्प से आपको समझाया था कि जैसे ये क्या है, श्वेत प्रकाश है। अब इसके बाद में जब ये प्रिज्म यानी एक जो ये ग्लास प्रिज्म है इससे जब ये टकराएगा तो इसके बाद ये 7 रंगों में बढ़ जाता है, 7 रंगों में, है ना। तो यहाँ पे आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। आप देख सकते हो RRB ALP 2003 में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि प्राइमरी रंग कौन कौन से होते हैं, यानी कि जो प्राथमिक रंग होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ये यहाँ पे पूछा गया है। और इंद्रधनुष वाला जो एग्जाम्पल बताया था वो समझाया था, उसमें मैंने ये चीज़ें क्लियर की थी अच्छे से। तो जो प्राइमरी रंग की बात करें तो ये होता है लाल, हरा, नीला। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, लाल, हरा, नीला। तो यहाँ पे आंसर देख सकते हो आप। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि तारे टिमटिमाते हैं, तारे टिमटिमाते किसके कारण टिमटिमाते हैं? तो मैंने बताया था रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट यानी प्रकाश का अपवर्तन। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका।
और क्यों टिमटिमाते हैं कारण भी मैंने बताया था कि जैसे ये क्या है, अर्थ है, और अर्थ के ऊपर आप जानते हो जैसे कि ये लेयर्स होती हैं, और जैसे यहाँ ये वायुमंडल है, उसके बाद में यहाँ से कण आते हैं, फिर इधर से मतलब कि यहाँ पे और इनका रिफ्लेक्शन होगा, और इस तरह से करके यहाँ पे जो यहाँ से आपको जो तारे दिखाई देंगे वो कैसे दिखाई देंगे, टिमटिमाते हुए दिखाई देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है, सबसे ज्यादा ऊर्जा किसमें होती है, ये यहाँ पे पूछा गया है। ऑप्शन दे रखे लाल प्रकाश, नीला प्रकाश, हरा प्रकाश या फिर बैंगनी। तो करेक्ट आंसर होगा नीला प्रकाश, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है प्रकाश की गति किस के बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है। तो सबसे कम कब होती है, जब ये प्रकाश की जो गति है सबसे न्यूनतम होगी जब ये जाएगी कांच यानी ग्लास के बीच से होते हुए। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि इसमें इनमें से कौन से वैज्ञानिक है जिसने प्रकाश का जो विद्युत चुंबकीय यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म होता है इसको खोजा है, इसको किसके द्वारा खोजा गया है? तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म की बात करें तो इसको खोजा मैक्सवेल ने। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मैक्सवेल। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि इनमें से किस महान वैज्ञानिक ने सबसे पहले ये दिखाया यानी कि सर्वप्रथम यह दिखाया कि प्रकाश तरंगों का विवर्तन यानी कि डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट वेव्स होता है, ये किसने दिखाया सबसे पहले? ऑप्शंस दे रखे हैं फोकाल्ट, ग्रोमाल्डी, यंग या फिर मैक्सवेल। तो ये सबसे पहले दिखाया ग्रोमाल्डी ने। आंसर हो जाएगा ग्रेमाल्डी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत प्रकाश के तरंग प्रकृति यानी कि वेव नेचर जो होता है इसकी पुष्टि करता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा कि जो व्यतिकरण का सिद्धांत है ये प्रकाश की जो वेव नेचर जो होता है इसकी पुष्टि करता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि किस में सबसे ज्यादा ऊर्जा होती है, और ये क्वेश्चन आप देख सकते हो भाई IAS 2009 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है और ये वैसे क्वेश्चन हम कर चुके हैं। आंसर हो जाएगा जो नीला प्रकाश है इसमें, आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण सबसे अधिक होता है, तो ये भी अब अभी अपन ने किया था और मैंने बताया था क्वेश्चन पूछा गया है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा बैंगनी, बैंगनी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी पूछा जाता है ये क्वेश्चन कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आकाश जो है वो लाल रंग का दिखता है, इसका कारण बताना है क्यों दिखता है। ऑप्शंस यहाँ पे दे रखे हैं प्रकीर्णन यानी स्कैटरिंग के कारण, या फिर विवर्तन, या फिर अपवर्तन, या फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण। तो ऐसा होता है स्कैटरिंग के कारण। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि अंतरिक्ष में एक आदमी को दिन में जो आकाश होता है वो किस रंग का दिखाई देता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, SSC 2012 में पूछा गया है, RRB NTPC 2016 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। और ऑप्शंस है काला, हरा, नीला या नारंगी। तो भाई जो अंतरिक्ष से मतलब कि जो आकाश दिखाई देगा वो कैसा दिखाई देगा दिन के समय? काला। आंसर होगा ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है मरीचिका किसका उदाहरण है? ये भी बहुत बार पूछा जाता है। ऑप्शंस यहाँ पे दे रखे हैं विवर्तन या फिर अपवर्तन। अपवर्तन की बात करें तो इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं अपवर्तन को? रिफ्रैक्शन, है ना। और नेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन या फिर प्रकीर्णन यानी कि स्कैटरिंग। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, इसके कारण मतलब इसका एग्जाम्पल है ये। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है। तो देखो यहाँ पे इस तरह से मैंने एग्जाम्पल दिए थे, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है उसके। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो भाई, इस तरह से मैंने कल एग्जाम्पल से बताया था, मतलब डायग्राम की हेल्प से, कि यहाँ पे देखो जैसे जैसे ये है इंसिडेंट एंगल, अगर हम इसको जितना बढ़ाएंगे उतना इधर से यहाँ पे देखो और ज़्यादा इसको बढ़ा दिया तो यहाँ से फिर ये इतना हो जाएगा, जो ये क्रिटिकल एंगल जो है वो यहाँ पे बढ़ जाएगा। मतलब कहने का मतलब है इधर से इस एंगल को बढ़ाएंगे तो उस तरह से यहाँ पे से ये बढ़ता जाएगा। और ये जो फिर प्रकाश है, जो लाइट है, वो वापस से अपने इसी जो डेंसर मीडियम है उसी में आ जाएगी। इस तरह से करके सारी चीज़ें समझाई थी। तो फिर इससे क्या होगा कि जो डेंसर और जो प्रकाश जो होता है वो डेंसर मीडियम है उससे और रेयर मीडियम में जाता है, और जो इंसिडेंट एंगल है वो काफ़ी बढ़ जाता है। तो इस तरह से जो इंसिडेंट एंगल है इतना बढ़ जाएगा कि जो क्रिटिकल एंगल है इससे अधिक हो जाएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि प्रकाश की चिकनी सतह से वापस लौट जाने की प्रक्रिया होती है, इसको क्या कहते हैं। तो देखो ये इस तरह से मैंने बताया था, ये है चिकनी सरफेस, मतलब कि ये सरफेस है। अब यहाँ से आ रही इंसिडेंट लाइट आ रही है और ये यहाँ पे टकराती है, ये यहाँ पे टकराई और इसके बाद ये वापस से अपने मीडियम में लौट गई, यानी कि रिफ्लेक्ट हुई। और तो रिफ्लेक्ट हुई, देखो आई तो इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्ट होके लौटी तो रिफ्लेक्टेड रेस, तो ये वापस लौट जाती है। तो ये प्रक्रिया कहलाती है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है प्रकाश की तरंग का जो सिद्धांत है किसने दिया? तो ये दिया, किसने दिया? हाइगेंस ने। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हाइगेंस। ये क्वेश्चन पूछा गया RRB ASM 2004 में। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि दिए गए विकल्पों में से प्रकाश विकिरण यानी कि लाइट इराडिएशन जो है ये बताना है ये किसके समान होती है। तो ये होती है तरंग और कण दोनों के समान होती है। वैसे ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा तरंग और कण दोनों के समान होती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि सूरज यानी कि सन का जो प्रकाश होता है, लाइट जो होती है, इसकी लाइट या फिर जो इसकी जो चमक होती है धरती से धरती में हम तक यानी हम तक पहुंचने में जो टाइम लेगी वो कितने समय का टाइम लगता है। तो जो सूर्य की रेस जो होती है उनको हम तक पहुंचने में 8 मिनट का समय लगता है, तो आंसर हो जाएगा 8 मिनट। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कि वो कौन से छोटे छोटे कण या फिर हम कहें पार्टिकल्स होते हैं जिनमें प्रकाश बनता है, उस कण का नाम बताना है। तो ये बताया था छोटे छोटे पार्टिकल्स का फोटोन, और फोटोन का मैंने बताया था लाइट की यूनिट होती है। नेक्स्ट यहाँ बोला है कि लाइट का चमकदार या फिर चिकने सरफेस से टकराकर वापस मतलब कि लौट जाना वो क्या कहलाता है। तो अभी मैंने बताया ना लाइट ऑफ रिफ्लेक्शन यानी कि प्रकाश का परावर्तन। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कल के वीडियो में मैंने जब थ्योरी पोर्शन कंप्लीट किया था उसमें डायग्राम से चीज़ों को समझाया था इनको। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। एंडोस्कोपी है ये एक तकनीक है जो कि मनुष्य के पेट और शरीर के अंदर के जो अंग होते हैं, अंदरूनी अंग होते हैं, उसकी जांच के लिए उपयोग में की जाती है। तो हमें बताना है कि ये जो तकनीक है, ये टेक्नोलॉजी है, ये किस पर बेस्ड है, किस पे आधारित है, ये बताना है। तो यहाँ पे 4 ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, आंसर करना है क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। गाइस आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन की बात करें, ये जो टेक्नोलॉजी है किस पे डिपेंड होती है, तो ये होती है पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर, यानी कि जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है इस पे बेस्ड होती है। तो आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। आज के इस सेशन में इतना ही रखते हैं। तो गाइस आज का अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ घंटे की चिन्ह को ज़रूर दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेंगी। Thank you for watching this video.